दुसाध जाति का मुख्य वासस्थान और उनकी शाखाएं। दुसाध मुख्यतः भारत में बिहार, झारखंड, बंगाल, उत्तर प्रदेश, उड़ीसा, आसाम, मध्य प्रदेश आदि में रहते हैं। कुछ पंजाब, हरियाणा और दिल्ली में भी पाए जाते हैं। विदेशों में बांग्लादेश, पाकिस्तान, नेपाल और मॉरिशस में पर्याप्त संख्या में दुसाध जाति के लोग रहते। उत्तर प्रदेश में दुसाध अवध, बलिया, गोरखपुर, आजमगढ़ में मुख्यतः वास करते हैं। भारत में बिहार में दुसाध जाति की संख्या सर्वाधिक है। ये मुख्यतः उत्तरी बिहार में सबसे अधिक संख्या में पाए जाते हैं। बिहार में अनुसूचित जातियों की संख्या कुल आबादी का पंद्रह दशमलव सात परसेंट है, जिसमें दुसाध दूसरी सबसे अधिक संख्या वाली जाति है। इनकी संख्या तीस दशमलव नौ परसेंट है। सबसे अधिक संख्या इकतीस दशमलव पाँच परसेंट चमार जाति की है। उत्तर प्रदेश में अनुसूचित जाति की संख्या इक्कीस परसेंट है, जिसमें तीन से पाँच परसेंट दुसाध है। यहाँ भी चमार जाति की संख्या सभी अनुसूचित जातियों से अधिक है। झारखंड में अनुसूचित जातियों की कुल आबादी का ग्यारह दशमलव पाँच परसेंट है, जिसमें इक्यासी दशमलव एक परसेंट आबादी गांव में रहती है। यहाँ भी अनुसूचित जातियों में दुसाध दूसरी सबसे बड़ी जनसंख्या वाली जाति है, जबकि प्रथम स्थान पर चमार है। झारखंड प्रदेश में पलामू कमिश्नरी में सबसे अधिक दुसाध जाति के लोग मिलते हैं। झारखंड राज्य में दुसाध जाति की लिंगानुपात संख्या प्रति नौ सौ पैंसठ पुरुष नौ सौ अठारह स्त्री है। दुसाध जाति की शाखाएं। एक सूर्या, सूर्य और अग्नि की पूजा करने वाले को सूर्यहा कहा जाता है। दो मगहिया या मगधिया, मगध क्षेत्र में निवास करने वाले को मगधिया कहा जाता है। तीन ढाढ़ी, बिहार के मुंगेर जिला में पाए जाने वाले दुसाध। चार धरही अथवा धार। पांच कनौजिया, कनौज प्रदेश में रहने वाले को कनौजिया कहते हैं। छह बहेलिया। सात सिलहोटिया, जो दुसाध सिलहट क्षेत्र में वास करते हैं उन्हें सिलहोटिया अथवा सिलहोट कहा जाता है। आठ पल्लीवार, पल्लवी राज्य में रहने वाले दुसाधों को पल्लीवार कहा जाता है। नौ राढ़ी, बंगाल वासी दुसाध को राढ़ी कहा जाता है। दस कुर्ना। ग्यारह चौपरिया, जो दुसाध मगध से स्थानांतरित होकर चौपारण में जाकर बस गए हैं उन्हें चोपरिया कहा जाता है। वस्तुतः जातियों की शाखाएं मूल निवासी बहुजन समाज को तोड़कर उन्हें अशक्तता और संगठनहीनता की स्थिति में रहने को मजबूर कर उन पर राज करने की नियत से बहमनों द्वारा बनाई गई है। दुसाध की उपर्युक्त सभी शाखाओं में रोटी बेटी का संबंध पूर्व में नहीं होता था, परंतु अब होता है। इनकी जीवन शैली और व्यवहार भी एक जैसा है। कुछ दुसाध जाति के प्रगतिवादी लोग ने अंतर्जातीय विवाह भी करना शुरू कर दिया है, जो मूल निवासी एकता और समरसता की दिशा में एक क्रांतिकारी कदम है। माँ बुद्ध शरण हंस ने अपनी बेटी और एच एल दुसाध साहब ने अपने बेटे का विवाह बड़े ही शोक और उल्लास के साथ चमार परिवार में किए हैं। दोनों का दाम्पत्य जीवन सुख चैन से बीत रहा है। कुछ दुसाध परिवार के युवक युवतियां बुद्धिस्ट न होकर भी जाति की दीवार को तोड़कर ब्राह्मण कायस्थ तथा अन्य जातियों में विवाह संबंध आस्थापित कर रहे हैं। जातिविहीन समाज स्थापना की दिशा में यह एक सही और साहसिक कदम है। यह मनुवाद पर जोरदार प्रहार है। मनु प्रतिलोम विवाह अछूत और शूद्र वर्ण का लड़का और ब्राह्मण क्षेत्र तथा वैश्य वर्ण की लड़की के साथ विवाह संबंध का निषेध कर रखा था। अब दुसाध परिवारों ने इस मनु विधान को परिवर्तन करी सोच के विरुद्ध से ध्वस्त करना शुरू कर दिया है। दुसाध जाति के पारिवारिक संस्कारों को शक्तिपे अथवा कनौजिया ब्राह्मण संपादित करवाते हैं, परंतु अब ऐसे मौके पर गैर ब्राह्मण अथवा स्वजातीय पुरोहित का उपयोग कर ब्राह्मणी वर्चस्व को तगड़ी चुनौती दी जा रही है। बहुत सारे दुसाध परिवार बौद्ध परंपरा से संस्कार संपादित कराना प्रारंभ कर चुके हैं। यह भारत को बौद्धमय बनाने की दिशा में अच्छा कदम है। अगर यह जानकारी आप लोग को अच्छा लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी भेज दीजिए। धन्यवाद।